बायो स्टेटिस्टिक्स बी एस एन 6th semester आज जो हमारा topic है that is called correlation और यह आपका unit number 13 है इस पे हम थोड़ी सी discussion करेंगे correlation क्या होती है बायो स्टेटिस्टिक्स में इसका क्या role है कुछ जरूरी बाते हैं सबसे पहले असान अलफाज में मैं आपको एक concept देता हूं कि अगर आपके पास दो quantitative variables है that is a very important point quantitative variables qualitative नहीं अगर आपके पास दो quantitative variables है let's say x है और y है तो अगर x और y के between कोई तालुक है तो उसका आप correlation कहते हो ठीक है अगर x और y दो quantitative variables हैं दोनों के दर्मियान कोई न कोई तालुक बनता है तो उस तालुक को हम correlation कहते हैं मतलब यह हुआ कि फर्स कीजिए आपके पास x की एक value है आपने x की value increase कर दी तो आपने जब x की value change की तो आपने देखा y की value भी increase हो गई है तो यानि कि जब x की value बदल रही है y की value भी बदल रही है तो मतलब हुए हुआ कि y का कोई न कोई तालुक तो x के साथ है इसी तरफ फर्स कीजिए आपने x की value घटा दी तो आपने x की value कम की तो आपने देखा y की value भी कम हो गई है तो इसका मतलब तो यही जाहर होता है कि अगर X की value कम हो रही है तो Y की value भी कम हो रही है तो मतलब यह हुआ कि X और Y का आपस में कोई ने कोई relationship बनता है Similarly आप यूँ कीजिए कि आप X की value बढ़ा दे और X की value बढ़ाने से Y की value कम हो रही है तब भी इन दोनों का कोई ना कोई तो तालुक बनता है और इसके opposite देख लें कि X की value कम होई तो Y की value बढ़ गई यानि तब भी X की value चेंज करने से Y की value चेंज हो रही है तो इसका जाहर से यही मतलब बनता है कि X और Y का आपस में कोई ना कोई relationship है उस relationship को आप correlation कहते हैं और MCQ के हवाले से एक बहुत जरूरी बात याद रखिए आपको confuse किया जा सकता है MCQ के लिए जरूरी है कि यह X और Y दोनो quantitative variables होने चाहिए qualitative नहीं अगर आपको quantitative और qualitative किया भी समझ नहीं है तो आप initial पहले पहले lecture पे चले जाए और उसनों को आप जरा readout कीजी ताकि आपको इन दो चीजों की बात समझ आजए कहते हैं कि correlation एक statistical technique है it is used to determine degree to which variables are related जैसे मैंने बात की X और Y का आपस में कोई ना कोई तालुक है लेकिन इन दोनों का तालुक किस नौयत का है क्या इन दोनों का बड़ा strong relationship है क्या बड़ा weak relationship है direct relationship है या indirect relationship है इन चीजों को समझने के लिए आपको थोड़ा correlation को एक statistical technique के हवाले से देखना होगा थोड़ी statistics को apply करना पड़ेगा अच्छा एक होती स्केटर डियाग्राम आप इन दो चीजों के between तालुक को किस तरह से दिखेंगे तो उसके लिए असानी के लिए एक graph होता है जिसको scatter डियाग्राम कहते है एक x की value लिखते हैं एक side पर एक side पर y की value लिखते हैं याद रखिए x के axis यह जो axis होता है आपके पर इस तरह दो axis होते हैं एक होते x axis एक होते y axis x के उपर जो value लिखते हैं वह हमेशा independent होगी जब दो चीजों का अपस में तालुक होते है न तो एक dependent होती है और दूसरी independent होती है यह मैं आपको समझाता हूँ याद रखिए x हमेशा independent values यहां पर आएंगी और जो dependent values हैं यह y के उपर आएंगी ठीक है फिर जितनी भी values यहां पर आएंगी वह आप scatter plot देख लेंगे और फिर in points का अपस में connect कर लेंगे तो आपको एक idea हो जाता है याद रखिए इसमें कोई frequency table वगेरा हम नहीं देखते हैं एक example है आपके पास फर्स कीजिए एक person आपके पास एक set of persons हैं कुछ sample size है आपके पास कुछ 114 85 यानि देखें एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस यानि sample size n is equal to 10 दस लोग है हर इंसान का दूसरे से body weight different है दूसरे variable आपने देखा blood pressure systolic blood pressure देखा 120, 125, 140, 160, 130, 140, 140, 140, 200, 130 आप देखें जो blood pressure है वोर सब का different है अब अपने ये देखना है कि जैसे जैसे लोगों का body weight change हो रहा है वैसे वैसे उनका blood pressure भी change हो रहा है तो क्या लोगों के body weight में और blood pressure में कोई तालुक बनता है कि अगर बाडी weight इंसान का भड़ता है कि बलड refugee भी भड़ता है अगर body weight कम होता है क्या blood pressure भी उसके साथ कम होता है क्या इस body weight और blood pressure में कोई तालुक है या नहीं है तो आप पहले तो बात गौर कीजिए यह दोनो quantitative variables है ठीक है अगर body weight है तो वो भी quantitative है एक numerical figure है ठीक है और अगर blood pressure है तो उसकी भी quantity quantity and numerical figure है तो यह भी quantitative है यह भी quantitative है दो quantitative चीज़ों का relationship देखेंगे that is called as correlation तो अब relationship देखने के लिए आपने दो y-axis बनाई देखें यह वहाँ पर y-axis और यह वाली है x-axis अब आप ज़रा सोचे मैंने कहा था x-axis के उपर क्या रखेंगे independent और y-axis पर आगी dependent पहली बात तो यह आपने यह देखने इंसान का जो body weight है क्या वो blood pressure पर depend करता है अब इंसान का body weight तो depend करते है खुराक पर आप ज्य है blood pressure पर depend नहीं करती ठीक है body weight एक independent है हर इंसान के अपना body weight होता है अच्छा दूसरे देख लें blood pressure अब blood pressure देखा जाए जिस इंसान का body weight ज्यादा है यह देखें जिस इंसान का 114 body weight है उसका blood pressure 200 है और जिस इंसान का 67 body weight है उसका blood pressure बिल्कुल नॉर्मल 120 है थोड़ा सा भी अब यह देखें थोड़ा सा body weight बढ़ गया तो blood pressure प्रेशर फॉरी तोर पर 120 से 125 हो गया थीक है थोड़ा समझी अब बॉड़ा समझी body weight बढ़ गया तो आप देखें blood pressure 140 हो गया आप इस बात को ज़रा समझेए कि जैसे जैसे इनसान का body weight increase हो रहा है blood pressure नेकी उर है और जबaging body weight कम हो रहा है तो blood pressure भी कम हो रहा है तो मतलब यह जो blood pressure है यह body weight के ओपर depend कर रहा है तो blood pressure एक dependent quantity है और body weight एक independent quantity है ठीक है blood pressure change करने से इंसान के वजन पे फरक नहीं पढ़ता लेकिन वजन चेंज करने से इंसान के blood pressure पर फरक जरूर पड़ता है तो यानि यह हुआ कि blood pressure एक independent quantity है और body weight एक independent है तो आपने x-axis पर लिखा 60 kg weight, 70 kg, 80, 90, 100, 110, 114, 120 यह range आपने लिखी आप देखें यह वाला जो आपके पास है यह 114 पर आ रहा है यह वाला अगर आप देख लिए कहीं पर 85 पर आ रहा होगा यह अगर आप देख लिए 83 पर आ रहा होगा तो इस तरह 80 और 90 के बीच में जो है मुक्तलिफ body weights हैं यहां पर ठीक है सबसे छोटा यहां पर देख लिए तो आपके पास 67 वाला यहां पर मुझूद है तो एक range है और यह y-axis पर देखें तो blood pressure है किसी का 120 है तो यह point है 125 वाला यह point आ गया 140 वाला देख लें यह point यहां पर है इसके लिए 130 भी किसी का है तो 130 वाला भी यह point हो जाएगा इस तरह 160 वाला भी आपके पास मुझूद है तो यह 160 वाला इस तरह हो गया 180 वाला इदर हो गया और 200 वाला यह देखें यह इस तरह से यह point आ गया तो जिसका 200 है इसका यहां नीचे ले आए तो 114 उसका weight है अब इन points को आप जोड़ें जैसे कि यह point है starting point और यह point है end point इन points को आपस में जोड़ दें इस तरह से line लगा दें extrapolate एक curve बनाए लाइन लगा दें straight line तो आपको पता चलता है कि यह points इस line के कितने करीब करीब हैं अगर तो यह points इस line के करीब करीब होंगे मतलब कि इन points का आपस में तालुक बनता है और अगर यह points line से दूर दूर होंगे तो मतलब इस तालुक बड़ा weak किसम का तालुक है strong तालुक नहीं बनता यह देखें यह line लगाई गई है starts end तक और यह points काफी करीब करीब आ रहें line के तो मतलब इनसान का जो body weight है और जो blood pressure है इन दोनों का आपस में तालुक बनता है so scatter plots क्या है the pattern of data is indicative यह जाहिर करता है type of relationship के किस तरह का relationship है देखें एक यह तो positive relationship हो सकता है या negative relationship हो सकता है positive relationship का मतल यह हुआ कि अगर x की value increase हो रही है तो उसके साथ साथ y की value भी increase होगी यह positive relationship है negative अच्छा positive relationship आपके पास हमेशा से आपी देखें एक की value आप increase करेंगे तो दूसरे की value इन्क्रीज हो रही है एक होता है negative relationship अब negative relationship यह होता है कि first कीजिए आप x की value increase करते हो तो उसकी वज़े से y की value कम हो रही है अब यह negative relationship है और एक चीज़ आती है no relationship कि दोनों के between कोई relationship नहीं है जैसे कि आपके पास एक example है height in centimeter ठीक है एक तरफ height है centimeter में और एक तरफ age है weeks में तो देखें जैसे जैसे इनसान की उमर है यहाँ से यहाँ तक जैसे जैसे age इनसान की बढ़ती जा रही है यह देखें इसकी age इतनी है इसकी age इतनी है इसकी age इधर आ रही है इसकी age इधर आ रही है जैसे जैसे इनसान की age बढ़ती जा रही है वैसे वैसे इसकी देखें यहाँ पर height इतनी तो जब age बढ़ी तो height इतनी आई इसकी height इतनी आ रही है इसकी height इतनी आ रही है similarly यह देखें इसकी height इतनी आ रही है तो height भी भढ़ रही है जैसे जैसे इंसान की age बढ़ रही है वैसे वैसे इंसान की height increase हो रही है तो यानि अगर आप कह दें कि age इंसान की x है और height इंसान की y है तो दोनों के between इस तरह start से लेके end तक line लगाएं positive relationship बनता है negative relationship को देख लें फर्स गीज़े कि example आपके पास है reliability and age of car आपके पास यह age है यहां से 0 है और यहां पे age आपके फर्स पर इसकी 10 साल है और यह reliability का एक factor है यहां पे reliability 0 है और यहां पे reliability maximum है आपने गाड़ी बिलकुल new खरीदी आज ही नहीं नहीं गाड़ी खरीदी है तो जब आज आपने एक brand new गाड़ी खरीदी है तो उसकी reliability पाइदारी जाहर सी बाते बहुत स्यादा होगी ठीक है अब देखे Massachusetts है लेकिन जैसे जैसे आवज उस गाड़ी को अर्सा गुजर रहा है ठीक है एक साल हो गया दो साल तीम साल चार फांच साल ठीक है यह जैसे वक्त भढता जा रहा है गाड़ी की reliability कम होती जा रही है अब देखें इसकी reliability इतनी है जबकर इसकी reliability इतनी है आप लिफिन new गाड़ी थी यहां पे tuh reliability इतनी ज्यादा है और यह गाड़ी age इतनी है तो देखिली जी reliability इस level तक आ तो यह एक negative relationship होता है कि जब आपके पास x की जो value है वो भड़ रही है तो y की value क्या हो रही है कम हो रही है तो इस तरह का relationship एक negative relationship बन जाता है अच्छा no relationship कभी कभी दो factors में कोई relationship नहीं होता जैसे के weight है in pounds और pulse rate है ठीक है अब pulse rate जो आपके पास है या weight in pounds है अगर आप देखें weight भड़ता जा रहा है तो जब weight भड़ता जा रहा है क्या इसका इंसान की pulse rate से कोई तालुक है तो यह देखें किसी का point इदर आ रहा है किसी पहले हुए points है आप एक line लगाए ना इस तरह सीधी line first point और आखरी point के between line लगाए तो यह देखें कितनी दूर-दूर है यह points इसके साफ जाहर है कि pulse rate और weight इन दोनों का आपस में relationship नहीं बनता क्योंकि यह points बहुत दूर-दूर है इस line के करीब हैं नहीं तो यानि इन दोने कि between एक linear relationship बनता ही नहीं है तो अब यह correlation calculate करना पड़ता है एक तो आप जबानी कलामी कह देते हैं कि दो चीजों के between relationship है लेकिन mathematics में या bio statistics में ऐसे जबानी कलामी बातें नहीं चलती वहां पर आपको mathematically एक बात साबित करनी होती है आपको mathematically प्रूफ करना पड़ेगा आपको कोई figure देनी पड़ेगी ठीक है तो इसके लिए फिर एक scientist थे Karl Pearson उसका नाम बंदे का था Karl Pearson ठीक है उसमें mathematical terminologies की जरीए आपको correlation बताई है उसने जो correlation के लिए symbol रखा उसको रो कहते है यह जो आपको symbol दिखाएंगे रहे इस तरह से यह P की तरह के बट इसको रो कहते है और य ग्रीक लेटर है यूनानी जवान का लफज है ग्रीक लेटर है रो इससे आप correlation को denote करते हो और यह आपको बताएगा nature and strength नेचर का मतलब के positive correlation है या negative correlation है और strength आपको बताएगा कितना strong दो चीजों की between relationship होता है और फिर से याद रहे है यह quantitative relationship की बात हो रही है examples sometimes two continuous variables are measured in the same person जैसे कि किसी इंसान की height और weight आप measure कर रहे हो अभी जैसे-जैसे height बढ़ती है वैसे-वैसे weight भी बढ़ता है और जैसे-जैसे height कम होती है वैसे-वैसे weight भी कम होता है इसमें obviously मुक्तलिफ factors है कभी-कभी छोटी height वाले लोग बहुत ज़्यादा मोटे होते हैं तो उनका weight ज्यादा होगा और कभी-कभी जो है चोटी height वाले लोग पतले होगे तो उनका weight कम होगा यह भी और और यह भी ओ सकते किसी की height ज्यादा है तो फिर उसका जिसम बहुत बढ़ा है तो इसमें कुछ extra factors है लेकिन नॉर्मल ही देखा गिया है कि जिस इंसान की height ज्यादा होती है उसका साथ साथ में वेट भी बढ़ता है तो हाइट और वेट का कोई ना कोई correlation है या नहीं इन दोनों की between आप एक mathematical equation से correlation ड्रॉ करोगे एक दूसरी example है कि दो groups हैं आप comparison करते हो tallness ठीक है कैसे first कीजिए parents और children के between आपने एक group में मुख्तलिफ लोगों के parents रखे और दूसरे group में उन लोगों के children देखे फिर parents की height चेक की और जो आपने उनके बच्चों की height थी वो चेक की अब parents की height भी क्या है वो एक quantitative variable है बच्चों की height भी quantitative variable है तो आप यह देखना चाहरे हो कि जब parents की height increase हो रही है कि बच्चों की भी height increase होती है तो इन दोनों की between correlation देखना फिर it looks for strength यह बड़ा ज़रूरी है कि correlation तो है कितना strong है कितना weak है यह जानना बड़ा ज़रूरी होता है कहते है if two quantities x and y tend to change with each other यानि कि एगर x और y है जब एक change होता है तो दूसरा भी change हो जाता है तो इन दोनों का मतलब है कि यह correlated है तो जो यह आपके पास sign है जिसको मैं क्या रो यह रो sign आप इस्तेमाल करेंगे और इस से आप किसी दो variable की between correlation find out करेंगे रो की quantitative figure है 1 इस तरह से minus 1 plus 1 0 0.5 0.6 इस तरह से तो यह देखें यह एक figure है जहां पर आपको बताया जाता है कि अगर दो चीजें है x और y उनके between जो relationship है वह maximum 1 हो सकता है 1 का मतलब 100% ठीक है तो 0 का मतलब क्या है यह जो बीच में 0 है 0 का मतलब there is no relationship अगर दो चीजों की between relationship देखना चाहें और answer आजाए 0 तो मतलब कोई relationship नहीं है लेकिन अगर 0 से आजाए ज्यादा maximum 1 आ सकता है 0 से 1 तक अगर आता है plus 1 तो मतलब positive relationship है और 0 से minus 1 तक अगर आता है तो मतलब negative relationship है इधर भी relationship है positive का मतलब x increase होगा तो y भी increase होगा negative का मतलब x increase होगा तो y decrease होगा ठीक है तो negative का मतलब हाला कि दोनों की between correlation है maximum 1 plus 1 हो सकता है या minimum minus 1 हो सकता है इस से ज्यादा कुछ नहीं हो सकता ठीक है अब वही बात कर रहे हैं कि अगर दो variables है quantitative अगर row की value आज़े 0 मतलब there is no association या there is no correlation कोई correlation नहीं है अगर तो जो row की value है वो आजाती है 0.25 या इससे कम तो मतलब कि यह weak relationship है correlation है लेकिन बड़ा weak सा है strong नहीं है अगर तो आज़ती है value 0.75 तक ठीक है 0.25 से 0.75 तक अगर कोई relationship आता है इसका मतलब यह intermediate relationship है intermediate correlation यानि बहुत strong भी नहीं है बहुत weak भी नहीं है बस दर्म्याना से relationship है और अगर 0.5 से 1 के बिट्वीन आ जाए 0.5 से लेकर 1 के बिट्वीन इसका मतलब strong correlation है यानि बड़े strengthfully दोनों के साथ relate करते हैं और अगर वन आ गया तो perfect correlation यानि बिल्कुल perfect है obviously one बहुत कम cases में आता है लेकिन यह फिर perfect correlation हो जाता है अब यह बड़ा simple सा concept हमने बात की के एक value बढ़ी तो दूसरी बढ़ गई यह correlation है एक value कम हुवी दूसरी भी कम हो गई यह भी correlation है एक value कम हो गई दूसरी value बढ़ गई यह भी correlation है इतना साधा सा concept है लेकिन Karl Pearson ने जो इसका formula निकाला है वो अगर आप देखें summation xy minus summation x summation y divided by n whole divided by summation x square minus summation x square over n into summation y square minus summation y square over n whole under the root यह row का formula है यानि यह correlation का formula है अब खुद सोचें इतना असा सा concept है दो चीज़ों के between relationship को correlation कहते हैं इतना असान concept और इतना मुश्किल formula यह क्या इंसान सोसे यह क्या गंद है कि इतना असान असान बातें कर रहे हैं और formula इतना गंदा देदी है तो देखें किस तरह का यह formula है कि कभी x और y multiply हो रहे हैं कभी आपस में minus हो रहे हैं कभी फिर divide हो जाते हैं अजीब किसम का एक formula है तो मेरा काम है इस formula को असान करना मेरा काम है आपको समझाना कि यह अगर formula लिखा गया है तो क्यों लिखा गया है क्या वज़ा यहां हम देख किया रहे हैं एक value है x एक value है y ठीक है यानि एक variable है x और एक variable है y, x का भी पूरा data होगा ठीक ह एक जगब एक X है यह इस तरह मुक्तलिफ X का पूरा data आता है Y का भी इस तरह पूरा data आता है ठीक है Y कोई एक figure तो नहीं Y तो पूरा data है बहुत सारे लोग है X value बहुत सारे लोगों की different है Y value बहुत सारे लोगों की different है हमने यह देखना है क्या इस x का कोई y से तालुक है या नहीं है जब x चेंज होता है क्या y चेंज होता है या नहीं होता हमने यह देखना है तो थोड़ा सा आप अपने knowledge को revise कीजिए आपने दो लफ्स पढ़े होंगे पिछले lectures में एक था variance और दूसरा था standard deviation यह बड़े जरूरी लफ्स थे variance और standard deviation अगर आपको previous lectures याद है variance क्या है what is variance variance है कि जब आप इस अपने data को देखते हो ना तो हर point पे data change हो रहा है variance मतलब variety से है change से है जैसे जैसे आप अपने data को आगे forward देखो के वैसे वैसे data अपस में change हो रहा है कहीं पर जो body height है कहीं पर फर्स कीजिए height 10 कहीं पर height 40 कहीं पर height 60 कहीं पर height 70 कहीं पर 110 कहीं पर 150 तो यह change हो रही है weight आपके पास है 60 kg, 70 kg, 71, 73, 65, 51 फिर इस तरह से 57, 82 यह भी साथ में जो आपके पास body weight है वो change हो रहा है तो यह इसकी इसकी अपनी variance होगी और इसकी अपनी variance होगी variance का formula मैं उमीद करता हूं आपको आना चाहिए कि variance में क्या करते हैं सबसे पहले mean calculate करते है mean तो आपने इन तमाम values का mean calculate करना है फिर हर एक value को इस mean में से minus कर लेना है फिर उसके बाद क्या करना है इन तमाम values का square लेना है फिर square लेने के बाद इस x को n-1 पे divide कर लेना है और फिर जो value आएगी उसका under root लेंगे यह जो value आती है यहाँ पर variance होती है उस variance का under root लेंगे तब जाके standard deviation बनेगा यह मैं आपको unit number 3 में समझा चुका हूँ अगर समझ नहीं आ रही तो unit number 3 फिर से देख लीजिए y देखें इसकी भी variance है यहनी हर point पे वो तबदील हो रहे है तो सबसे पहले तो y का अगर आपने variance देखनी है तो mean calculate कीजिए हर एक individual point को mean में से minus कीजिए फिर हर एक point का square लीजिए उसके बाद जो values आएंगी उनका sum करके n-1 पे divide करेंगे तो variance आ जाएगी और उस variance का under root ले लेंगे तो standard deviation आ जाएगा तो यह जेखें आपके पास यह row का formula है यह जो उपर वाला है nominator यह दरसल variance से तालुक रखता है variance ठीक है आपने यह देखना है कि x और y आपस में तालुक रखते हैं के नहीं तो पहले यह देखिए कि जब यह x बदलता है तो किस trend से x बदल रहा है फिर आप यह देखिए y बदल रहा है तो वो किस trend से बदल रहा है क्या x के बदलने का trend y के बदलने के trend से कोई मताबकत रखता है तो इसलिए उपर वाला जो denominator है वो variance है वो variance आपने find out करनी होती है ठीक है कि जब x बदल रहा है तो y भी उसके साथ बदल रहा है यह नहीं और नीचे वाला जो है वो standard deviation है standard deviation जैसे के आपने under root variance का लेना है तो यह देखें under root क्यों लिया किया because जब variance का under root लेते हैं तब जाके standard deviation आती है और standard deviation क्या है standard deviation है data का spread चेक करते हैं वो जो भी मैं आपको scatter plot समझाया है spread यह data कितना फैला हूँ है जितना फैलाओ x में आता है क्या उतना ही फैलाओ y में भी आता है कि नहीं आता अगर तो दोनों कड़ी गड़ीन बनता है और अगर दोनों का फैलाओ बड़ा different है तो मतलब इनका correlation weak है तो इस गुरिणाद पर यह formula बनता है कि पहले तो आप x और y इसका और इसका variance देखने के लिए पहले तो आप इन दोनों का अपस में multiply कर दो उसके बाद x का भी पूरा sum लो, y का भी पूरा sum लो और n से divide कीजिए, ये देखें n-1 जैसे यहाँ पे है तो x का sum और y का sum, summation x, summation y इन दोनों को divide किसमे करना है? n पर तो variance कह एक अंदाजा हो जाता है उसके बाद standard deviation है, कि यहाँ पे आपने summation x square minus summation x over n तो यह बिल्कुल उसी तरह का formula है, बस under root उपर आजेगा similarly summation y square minus summation y square over n इसके उपर under root, तो इस पूरे figure के उपर एक under root आजाता है So these two variables are of quantitative type सबसे बुन्यादी बात यही है, कि यह quantitative type ही है qualitative correlation में आता ही नहीं है एक अगर आप देखें, variable है age ठीक है, फर्स कीजिए age एक quantitative चीज है और age independent है, age किसी चीज़ पर dependent नहीं करती age एक चलती रहती है और अगर आप एक दूसरा देख लें, जो variable है वो body weight है तो जैसे जैसे age भड़ती है, वैसे वैसे इंसान का जो weight है वो भी increase होता है तो age एक independent factor है, जबकि body weight जो है वो age पर depend कर रहा है तो जो depend करता है, वो y axis पर आता है तो body का जो weight है, वो y axis पर हो सकता है तो यह दोनों क्या है, यह दोनों quantitative variables है इन दोनों variables में से एक आपके पास हो गया x और एक आपके पास हो गया y तो x का एक data होगा, y का आपके पास एक data होगा आपने उसी को इस formula में put करना है सबसे पहले x और y को आपस ने product लेना है उनके sum, ठीक है x और y आपस में multiply करेंगे, end पे सारे को add कर लेंगे फिर minus summation x, यानि x को अलग से sum करो, summation y, y को अलग से sum करो और divide कर दो number of sample पर तो यहां तक की बात साधा सी है पहले x और y को multiply करें और end पे उसका sum ले ले फिर उसके बात x को अलग से उसका sum ले, y का अलग से sum ले और उसको product लेके end पे divide कर दे यह साधा सी बात नीचे वे आप देखें तो denominator में यही जो x है इस तमाम x का square ले लिजिए sum करके और फिर इसी तरह जो x का square लेंगे आप उसको end पे divide कर दे फिर यह जो y है, y की जो value है उसका square ले लिजिए और उसको फिर end पे divide कर दे और under root ले ले लेंगे तो अगर आप में practically करके दिखाओ फिर्स कीजिए age 1, 2, 3 और जो एक साल का बच्चा है दो kilo weight है दो साल का जो बच्चा है चार kilo वजन है तीन साल का जो बच्चा है छे kilo वजन है ठीक है, तो age x है और weight y है age independent है, y dependent है ठीक है, और sample size n is equal to 3 देखें 3 बच्चे है, तो n is equal to 3 है अब देखें आपके पास x भी आगया, y भी आगया फार्मूले में क्या था, x y, इस थारा summation x y तो आपने क्या करना है, x और y आपस में multiply करने है x को y से multiply करेंगे 1 multiply by 2, 2 2 multiply by 4, 8 3, 6, 18 तो आपके पास x और y आगया उसके पाद आपने फार्मूले में देखा है x square भी था और y square भी तो था तो x square क्या करेंगे ये आपके पास x है 1 का square कीजिए, 1 2 का square कीजिए, 4 3 का square करें, 9 इसी तरह y का भी square है तो y, 2 का square है 4, 4 का square है 16, 6 का square है, 36 तो x square भी हो गया y square भी हो गया तो आपके पास फार्मूले के लिए x, y भी है, x square भी है y square भी है अब आपने क्या करना है आपके पास आपने sum ये जो आपके पास sum वाला साइन था ये वाला, ठीक है आपने फर्स के sum से summation x 1 प्लस 2, 3, 3 प्लस 3, 6 तो ये आपके पास 6 आगया weight y, 2 प्लस 4, 6 6 प्लस 6, 12 तो y sum 12 आगया फिर आपके पास था summation x y तो दीखिए, summation x y क्या है 2 और 8, 10 10 और 8, 18, 28 ठीक है, summation x y भी आगया x square, summation x square देख लीजे, इस सब को add करेंगे 14 आएगा, summation y square क्या है, इन सब को add करेंगे 56 आएगा, तो आपके पास तमाम जो summation वाले answers थे वो इस तरह से आजाते हैं अब इनको पूट कीजिए summation x y, देखें formula तो यह ना, summation x y, अभी आपने देखें, summation x y कितना है summation x y, 28 तो आपने क्या किया, summation x y यह जगा 28 लिखा summation x, summation y देख लिजिए, summation x है 6, summation y है 12 तो आप देखे सकते हैं 6 multiply by 12 sample size 3 था, तो आपने 3 लिखा उसके बाद, summation x square अगर आप x square वाली values देखें x square, summation कितना है? 14 है, और summation y square कितना है? 56 है तो summation x square देखें, उसकी जगा हमने लिखा 14 और जहां summation y square है उसकी जगा हमने लिखा 56 तो उसके बाद क्या था summation x square over n यानि का आपके पास summation x जो है summation x कितना है? 6 यह आपने 6 लिया square, divide by n n मैंने शुरू में क्या, sample size कितना था? 3 था, तो 3 similarly, summation y whole square summation y था 12, आगर आप खुद देखना चाहें, यह देखिए y है और उसका 12 है तो summation y square divided by 3 तो आपने जब यह formula solve करना है तो इसका perfect answer आता है plus 1 plus 1 का मतलब इंसान का जो अगर दो variable देखें age है और weight है उसकी between perfect relationship है जैसे जैसे उमर भढ़ती है वैसे वैसे इंसान का बजन increase होता है अच्छा अब एक दूसरी example है उसी को थोड़ा सा increase करके sample size आपके पास है 6 पहले sample size 3 अब sample size है 6 जैसे जैसे उमर भढ़ती जा रही है यानि कि आपके पास 7, 6, 8, 5, 6, 9 9 साल का बच्चा भी मोजूल है और वैट भी बढ़ता जा रहा है 13 kg तक वैट आ गया है तो आपने वही फार्मूले अपलाई करना है रो क्या है summation xy summation x summation y divided by n बीच में माइनस और फिर under root लें summation x square minus summation x whole square over n into summation y square minus summation y whole square over n तो आप देखें सबसे पहले xy find करने है तो x तो ये है y ये है xy कैसे find करेंगे इसको multiply इसको multiply इन सब को आपस में multiply करेंगे multiply करेंगे ये xy आ गया फिर आपने क्या करने है summation xy जाहिए इन सब को आपस में add कर लीजिए 461 ये जो आपके पास part है ना summation xy यह तो आपके पास आगया, फिर है, summation x और summation y, यह x है, इन सब को add कीजिए, summation x आगया, यह आपके पास y है, इन सब को add कीजिए, summation y आगया, n कितना है, n is equal to 6, तो ठीक है, आपके पास यह उपर वाले सारी values आगई है, डिवाइड कर लीजिए, summation x square, यह देखें, x है, इस x का square लेजिए, सब का, 7 है तो उसका square ले, 6 है तो उसका square ले, 8, 5 है, इन सब का आपने क्या किया, square ले लिया, इसी तरह y का भी square लेना है, तो इन सब y का भी आपने square ले लिया, अब sum लिखाव है, यानि x का भी आपस में sum लेंगे, तो वो आगई value, और y का भी sum है, तो उनका भ तो इस तरह आप फर्मूला में देखिए आंसर आ जाता है पीज इक्वल टू 0.759 यानि आपके पास वन से कम है 0.75 है लेकिन आपके पास एक बड़ी फिगर है वन से विशे कम है पर्फेक्ट नहीं है लेकिन स्ट्रॉंग पॉजिटिव कोर्रेलेशन बन जाता है अब एक दूसरी एक्जेंपल आपके पास दी गई है comparison age of the car जो आपने बहले बात की कि जैसे जैसे गाड़ी की उमर बढ़ती है वैसे वैसे उसकी price में कमी आती है reliability या price में कमी आपने देखने क्या mathematically भी यह सच है ईक गाड़ी ये जो बिलकुल new है उसको क्या हुआ एक साल हुआ है दूसरी गाड़ी को चे साल तीसरी गाड़ी तीन साल पिर चार साल फिर तीन साल फिर दो साल और और प्राइस देखी जाए तो जो बिल्कुल नीव कार है उसकी 12 लाक कीमत है जो 6 साल पुरानी गाड़ी है उसकी 8 लाक कीमत है तीन साल पुरानी गाड़ी भी 12 लाक की है चार साल पुरानी गाड़ी 10 लाक की है तीन साल पुरानी गाड़ी 11 लाक और 2 साल पुरानी गाड़ी 13 तो यह नहीं मुख्तलिफ प्राइज हैं और मुख्तलिफ गाड़ी की एज हैं अब आप में देखने हैं कि गाड़ी की एज और उसकी प्राइज क्या इनका अपस में तालुक है सबसे पहले तो आप यह फैसला कर लीजिए इन दोनों में डिपेंडेंट कौन से इंसान के एक इंडिपेंडेंट फैक्टर है लेकिन कीमत डिपेंड करती है आज कीमत कुछ और है कल कीमत कुछ और होगी तो यह जो कीमत है यह बदलती है वक्त के साथ साथ बढ़ती भी है कम भी होती है तो कीमत एक डिपेंडेंट फैक्टर है तो कीमत होगी य और यह जो x और y को आपस में multiply करके यह xy आ गया और फिर sum है यानि इन सब को आपस में add भी करना है तो यह आपके पास summation xy फिर summation x, summation y यह x पूरा sum करके अलग से लिखेंगे, y पूरा sum करके अलग से लिखेंगे, बीच में फिर आपस में multiply कर देना है और divide by n, n किया sample size total sample size 6 है तो n is equal to 6, फिर देखें अगली चीज़ है summation x square, यह x जो है इसका square, यह देखें sum x का यहाँ पे square लिया गया, end पे add कर दिया, और यह देखें summation y square, तो इन तमाम y का square लिया गया और end पे add कर दिया गया, फिर summation x whole square, यह जो x है, इसका sum 19 है, इसका whole square और end से divide करेंगे, और y के साब भी यह यह काम करें, तो formula के अंदर सारी values put की, answer क्या आया, p is equal to minus 0.91, minus को अगर आप ignore करें, 0.9 का मतलब तो strong relationship है, यहनि इसके between एक strong किसम की relationship बनती है, लेकिन minus है, minus का मतलब क्या negative है, मतलब कि ए x ht, जैसे जैसे गाड़ी की उमर भढ़ती है, वैसे वैसे गाड़ी की जो कीमत है, कम होती है, तो जब एक value बढ़ती है, दूसरी value कम हो रही है, ऐसा relationship, negative relationship है, वैकिन है बड़ा strong, यह बात सही है, दुनिया में कहीं पे भी जितनी उमर ज्यादा होगी क्याड़ी की उतनी उसकी value कम होगी, तो बड़ा strong relationship है, बट negative relationship है, so that is the end of unit, जिसका नाम था correlation, यहां पर तक bio stats के 13 units complete हो गए है,